नमस्कार दोस्तों, नॉलेज पंडित के नए इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं एसएससी जीडी के क्वेश्चंस। आने वाले एग्जाम्स के लिए आपकी फुल तैयारी कराएंगे। हर दिन आपको 100 क्वेश्चंस प्रोवाइड करेंगे और कम से कम 20 से तीस हज़ार क्वेश्चंस की सीरीज़ आपको ये मिलने वाली है। तो चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? तो बोधगया स्थान पर भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो गुरुमुखी लिपि पंजाबी भाषा की लिपि है। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो कन्याकुमारी दक्षिणतम किनारा है। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो अरुणाचल प्रदेश में भारत में सबसे पहले सूर्य निकलता है। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो मधुमेह के उपचार में इंसुलिन का प्रयोग होता है। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो असम राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है बिहू। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो विटामिन सी आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो विलियम बेंटिक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। कागज का आविष्कार किस देश में हुआ है? तो चीन देश में कागज का आविष्कार हुआ है। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था। अगला प्रश्न है, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति होती है। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो रतौंधी विटामिन ए की कमी से होती है। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो पोंगल तमिलनाडु का प्रसिद्ध त्यौहार है। गिद्दा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य है? तो ये दोनों पंजाब राज्य के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया है? तो जॉन लॉगी बेयर्ड ने टेलीविजन का आविष्कार किया है। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला शासिका थी। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो मछली अपने गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो भगत सिंह ने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहां पर हुआ था? तो उन्नीस सौ उन्नीस में अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। सैंडर्स की हत्या किसने की थी? तो भगत सिंह ने सैंडर्स की हत्या की थी। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो मंगल पांडे जी ने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल थी। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? तो संतोष यादव जी उनका नाम था। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो राजा राममोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई है। स्वामी दयानंद सरस्वती जी का मूल नाम क्या था? तो मूल शंकर इनका मूल नाम था।
वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? तो दयानंद सरस्वती जी ने वेदों की ओर लौटो नारा दिया था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो 1948 में, माफ़ करिएगा, चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा भारत आया था। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो पुर्तगाल का रहने वाला था वास्को डी गामा। हवा महल कहाँ पर स्थित है? तो जयपुर में हवा महल स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? तो गुरु नानक देव जी को सिख धर्म का संस्थापक माना जाता है। सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो बैसाखी सिखों का प्रमुख त्यौहार है। लोह पुरुष किस महापुरुष को कहते हैं? तो सरदार पटेल जी को लोह पुरुष के उपनाम से जाना जाता है। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी उपनाम से जाना जाता है। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है? तो इनकी समाधि का नाम विजय घाट है। महाभारत के रचयिता कौन है? तो महर्षि वेदव्यास महाभारत के रचयिता हैं। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो चाणक्य कौटिल्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक लिखी है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया है? तो लाल बहादुर शास्त्री ने जय जवान जय किसान का नारा दिया है। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो हर साल 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाते हैं। सूर्योदय के देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो जापान सूर्योदय के देश के उपनाम से प्रसिद्ध है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाते हैं? तो 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाते हैं? तो 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाते हैं। ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो स्फिग्नोमैनोमीटर का प्रयोग ब्लड प्रेशर मापने के लिए करते हैं। कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी क्या कहलाती है? तो इसे रीड ओनली मेमोरी के नाम से जानते हैं। किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी? तो 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस इन दो दलों में विभाजित हो गई थी। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? तो राजा राज प्रथम चोल ने तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर बनवाया था। मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो अमरकोट के दुर्ग में मुगल सम्राट अकबर का जन्म हुआ था। वर्ष 2014 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ था? तो यह ब्राज़ील देश में आयोजित हुआ था। 2018 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ था? तो यह रूस देश में आयोजित हुआ था। 2014 के कॉमनवेल्थ खेल कहाँ पर हुए थे? तो ग्लासगो स्कॉटलैंड में ये खेल हुए थे। 2015 का क्रिकेट विश्व कप कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो यह न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में संयुक्त रूप से हुआ था। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो गणेश वासुदेव मावलंकर भारत के पहले लोकसभा के अध्यक्ष थे।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था? तो यह विशेष राज्य का दर्जा अनुच्छेद 370 के अंतर्गत प्राप्त था। कोई विधेयक धन्य विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा का अध्यक्ष इसका निर्णय करता है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो हैदराबाद मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो मैक्सिको विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो वेटिकन सिटी क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश है। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो स्वेज नहर भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर को पनामा नहर जोड़ती है। भारत के संघीय क्षेत्र दादर और नगर हवेली की राजधानी कौन सी है? तो सिलवासा भारत के संघीय क्षेत्र दादर और नगर हवेली की राजधानी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल को हर साल पृथ्वी दिवस मनाते हैं। फूलों की घाटी किस राज्य में है? तो उत्तराखंड में फूलों की घाटी स्थित है। 2011 में नवनिर्मित राष्ट्र दक्षिणी सूडान की राजधानी कौन सी थी? तो इसकी राजधानी जूबा थी। योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन है? माफ करिएगा, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री योजना आयोग का अध्यक्ष होता है। आईने अकबरी का लेखक कौन है? तो अबुल फजल आईने अकबरी के लेखक हैं। होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? तो होपमैन कप टेनिस खेल से संबंधित है। देशबंधु के उपनाम से कौन जाना जाता है? तो चितरंजन दास को देशबंधु के उपनाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये थी सीरीज़ जिसमें आपके लिए आज के ये क्वेश्चंस प्रोवाइड किए गए हैं। आगे की सीरीज़ यूं ही चलती रहेगी। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, अपने इस वीडियो को अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पर दोस्तों को जोड़ें और हमसे जुड़े रहने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।